नमस्कार दोस्तों आप है अपने ही गुड लिविंग चैनल पे और वीडियो की शुरुवात पोधों में पानी देने के साथ और बिल्कुल दोस्तों आप तो बहुत जरूरी हो गया है बार-बार पोधों को पानी देना अब तो एक भी दिन हम रह नहीं सकते पोधों को पान सकते है तो लगा लो और नहीं तो दोस्तों फिर आप गुरूप बना-बना के प्लांट को रख दो जैसा कि मैं अब दीरी-दीरी शुरुवात कर रही हूं और आज का दोस्तों हम प्लांट लेते हैं जैसे कि बहुत सारे गुड लिविंग मेंबर्स के कमेंट थे कि आप इ सपास यह कहीं लगा हुआ है तो आप इसको बिलकुल कटिंग से लगा सकते हो जैसा कि मैंने पुदीनलमा बताया था ना बिलकुल उसी की देखो फूल तो आप देखी रहे हो और दोस्तों यह इतना हाड़ी प्लांट है कि जो आपकी समर की गर्मी है उसको तो बरदाश करेगा करेगा और इसमें दोस्तों ज्यादा पानी देने की भी जरूरत नहीं होती तो फिर मुझे लग रहा था मैं इस प्लांट के बारे में लगाते हो जैसा मैंने लगा रखा है तो बिल्कुल आपका गंबला भी यह कवर कर लेगा और दूसरा गरा फैंगिंग बास्केट्स में लगा रहे हो आप यह छोट छोटे प्लांटर्स में लगा रहे हो तो भी इस तरह से चारो तरफ से फैल जाएगा और फिर जब इसके फूल आएंगे तो मैं आपको दिखाऊंगी अभी इस पे आने शुरू है तो बिल्कुल बहुत असानी से उने वाला प्लांट दोस्तो और घर में अगर आपके लगा हूँ है तो आप इसकी कटिंग काट काट के और भी प्लांट बना सकते हो थोड़ा शेड एरिया में और उपर के अगर दो-चार पत्ते छोड़ो तो बेशक छोड़ भी देना निच्चे के सारे हटा देना फिर ये बीच-बीच में से जहां से इसके पत्ते निकलने होंगे वहां से ग्रो करेगा और निच्चे इसकी जड़ बननी शुरू हो जाएगी पांसा दिन के अंदर अपने बिल्कुल जादा रीवर सेंड मिला के तब कटिंग लगानी है तक इसकी रूट्स को बनने में जड़ासी भी दिक्कत ना हो और नहीं तो कंपोस्ट में भी लगा सकती हो और जैसा कि मैंने बताया दोस्तों जादा पानी देने की इसको कोई जरूरत नहीं नहीं तो प्लांट खराब हो जाता है क्यों हो जाता है इसका मुझे भी एक्सपिरियंस तब हुआ जब मैं कुछ साल पहले इसमें रेगुलर वाटरिंग करती थी और मैंने कई सारे पोद्धे खराब हो गए थे फिर मुझे पता लगा कि इसमें ज्यादा पानी देने की जरूरत ही होती है थोड़ा सा नाजू कि यह देखो भले ही मैंने सारे पोद्धों में पानी दिया हुआ है लेकिन यह देखो इसकी मटी आपको सुखी नजर आएगी और मैं इसमें ज्यादा तर शावरिंग करके पानी देती हूं हलका फुलका कभी दे दूं तो दे दूं तो आपने है यह आपके खुद के घर में लगा है तो अब इसकी कटिंग काट काट के भी उगा सकते हो और नहीं है फिर कोई जुगाड तो क्या बता हूं है ना जो और मैने कटिंग लगानी बता ही है वो लगा लेना तो कई लोग पूछ रहते हैं मैं इसको उगाने का मैथड बता और सबसे बड़ी बात है इस प्लांट की कि यह ज़्यादा केर भी नहीं मांगते तो अगर आपका एक बर प्लांट चल जाता है और आप उसको सेफ साइड पे रख देते हो तो बिलकुल आपको इतनी ज़्यादा कोई केर करने की जरूरत नहीं है कभी कबार पानी दे दिय और ज़्यादा दोस्तों इसको शावरिंग करके ही पानी पसंद है बजाए कि इसकी मट्टी गिली करने के तो थोड़ा सा इस बात का अपने ध्यान रखना है यह नहीं कि बिलकुल सूखी रखनी है कभी कबार मैं अच्छी तरह दे भी देती हूं और इसकी जो सोयल दोस्त मैंने बना रखी है न वो थोड़ी सी जो हमारे समर वाले प्लांट है उनसे थोड़ा अलग है इसकी जो मट्टी का ड्रेने सिस्टम है वो बहुत अच्छा आपने रखना है बजाए कि और गर्मियों के प्लांट के जो थोड़ी सी हम जुड़ी भी मट्टी लेते हैं ताकि आपको होगे इसको रखे का तो जैसा कि मैंने रख रखा है दोस्तो इसको ऐसी जिंगर रख रखा है हाँ यहां धूप आती है लेकिन इतनी ज्यादा नहीं आती आती है थोड़ी सी आती है और जब मैंने ग्रूप बना के रखा हुआ है तो फिर वो थोड़ी सी भी धूप पाती है तो मुझे इस बात की चिंता नहीं है तो आप इसको दोस्तों इंडिरेक्ट संलाइट में रखोगे तो इजाद अच्छा चलेगा कहने का मतलब यह है जो मेरा और रखा हुआ है वो भी ग्रूप में रखा हुआ है प्लांट के और इसको भी मैंने ग्रूप बना की रखा हुआ है और यहां भी कोई ज़्यादा इतनी ज़्यादा दूप नहीं आती और यहां ज़्यादा तर दोस्तों मैंने वही प्लांट तो जब यह इकठ्यों के प्लांट लगे होती है ना फिर किसी भी प्लांट के सूखने की समस्या जुआ है वो गुझती बहुत अत्तक और जब आप शावरिंग करके प्लांट को पानी देती हो दोस्तो तो एक ट्रॉपिकल सा जो महौल है बनता है उससे क्या होता है पानी की बचत भी होती है और दूसरा आपके ब्लांट भी खुछ रखते हैं और भी मैं आपको दिखाऊंगी थोड़े से तरिक्चे जिससे कि आप अपने प्लांट को सेव भी कर सकते हो और इस टाइम दोस्तों कुछ ऐसे हमारे नाजूट से प्ल को तो हमें बचा के रखना ही होगा क्योंकि इस टाइम गर्मी बढ़ने लगी है और कुछ प्लांट्स की पतियां जो है जलने लगी है तो यह सब मैंने इंडरेक्ट सनलाइट में रखे हुए है जहां सनलाइट थोड़ी सी आती है लेकिन ग्रूप में रखने के बाद यह सब बड़े अच्छे से चल रही है तो कुछ प्लांट्स को मैंने साइड में रखा है और उसके जो रिजल्ट है मैं आपको भी दिखाती हूँ उसके बाद जो उनकी पतियों में जो फरक आया है और जो उनकी नईनी ग्रोथ स्टार्ट हुई है और जो उसके पत्ते जलने लगए थे उनको अधो के तो वो भी मैं आपको दिखाऊंगी तो सबसे पहले तो दोस्तो एक गुलाबी देख लो इसके पत्ते दोस्तो जहां मैंने रखा हुआ था यह जलने लगए थे अब दूप की वज़े से और यहां रखने के बाद तीन-चार दिन के अंदर अंदर ही आप दिखोगे इसकी नईनी ग्रोथ भी स्टार्ट होई है यह देखो नईने पत्ते निकलने शुरू होगे हैं जहां यह दूप में रखे हुए थे वहां कोई पत्ता निकल रहा था बलकि जो पुराने वाले पत्ते थे न वो जले जा रहे थे जैसे कि आप पुराने पत्ते भी देख रहे हो और नए जो निकल रहे है न उनमें भी डिफ्रेंस कर पा रहे हो जखो साइड में रखने से कितना फरक पड़ा है इनमें भले ही वहां पे भी गुरूप में रखे हुए थे मैंने लेकिन गुलाब दोस्तों थोड़ा सा नाजुक प्लांट है तो बिल्कुल मुझे डर था मेरे गुलाब के प्लांट खराब कुछ अभी रहे हैं रखने वह जादा जादा बड़े गमलों में रखे हुए हैं उनको भी रखोंगी धिरे-धिरे करके क्योंकि अभी लोगडाउन में कोई हैल्प भी नहीं कर सकता है ना कुछ से ही करना है जो करना है और कई बार तो husband help करा देते हैं कई बर इनका मूर दिया होता कई वर तो कहते ही काम करा देंगे कई वर कहते ही में नहीं करता है सबका ही यह होता है तो जिसको अगह जै कैसे इमर जी काम करे उसको तो यहां पर से थोड़ा सा भी covered area मैं इनको वहां रख रही हूँ जहां पर इनको इंडिरेक्ट sunlight मिले sunlight तो सब कोई मिलेगी अब गर्मी में कोई ऐसा कोणा रहेगा नहीं गर्मी में जहां दूपना है दोस्तों ऐसी कोई चिंता की बात नहीं है और यह देखे यह भी सारे मेरे एक उसके निचे covering के निचे लगे हुए है यह बिल्कुल साइड का area है दोस्तों मेरा यह almost बंसा ही रहता है बस store बगरा है यह तो यहां पे भी पूरी हर्याली होगी है और यह देखे बेल बेल लग लगा के अब यह सारा area बहुत सुंदर सा त्यार हो गया है पहले बिल्कुल सुना सुना था यह और इस तरीके से मैंने सारे सारे जो मेरे नाजुक से प्लांट थे मैंने एक तरफ रख यह बड़ी डिश में लगा हुआ है दोस्तों मेरा टाइगर रोज इस तरफ ना कई गुलाब अभी रखे हुए है इनको भी मैं लगाऊंगी अलग लग और इस पे दोस्तों मैंने ट्रीटमेंट भी किया था यह बिल्कुल मरने वाला हो गया था और अब यह देखो सारी न इस तरीके से तो बहुत खुशी होती है देखे है न कि हमने एक प्लांट को मरने से बचा लिया और यह सारी दोस्तों नही नही पती है इसके आप देखी रहे हो नही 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 उग भी रही है बस मुझे अब चिंता इसको थोड़ा सा जंगह देखके इसको भी मैं साइड म लगाऊंगी क्योंकि यह जो गंबली है न डिश वाले हैं और अब आप पूछ रहे थे हैं आप टमाटर का प्लांट अपना दिखाओ तो दोस्तों मैं यह से बहुत सारे टमाटर उतार उतार के ले जाती हूँ चटनी बटनी बनाती रहती हूँ क्योंकि यह देशी टमाट चला सकते हैं तो यह देखो इतने सारे टमाटर इस पे अभी आ रहे हैं और भी जो मैंने अलग लग डबो में लगा रहे हैं उनमें भी खूब अच्छे टमाटर चल रहे हैं ग्रोथ अच्छी आई हूई है और सबजें अभी उगने लग रही हैं और यह देखो जो मैंने प्लांट की लगाने की भी तो आपको रिजल्ट उसके बहुत अच्छे मिलेंगे आपके टमाटर के फूल ली जड़ेंगे बस और अब आपकी दोस्तों जो मोर्निंग गलोरी की वाइन है उसको भी आप बिल्कुल साइड में रख दो इंडरेक्ट सनलाइट में जैसे मैंने और प्लांट रखे हैं अपने तो यह अच्छी चल जाएगी कुछ दिन और नहीं तो फिर अगर दूपे रखी रही नहीं सूख जाएगी फिर तो उमीद है आपको आज का वीडियो अच्छा लगा होगा लैंटाना का जो प्लांट मैंने आपके साथ शेयर किया जिसको की हम राही मुनिया भी बोलते हैं तो उमीद है आपको लगाने का वो तरीका आ गया होगा उसको तो बस इस तरीके से अपने प्लां आपको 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 लाँ